उद्धव ठाकरे ने पार्टी में बगावत करने वाले विधायकों को अयोग्य ठहराने की याचिकाओं को खारिज करने के स्पीकर के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। आपको बता दें, बीते साल में अविभाजित शिवसेना ने 16 विधायकों को बगावत करते हुए एकनाथ शिंदे गुट में शामिल हो गए थे और बाद में एकनाथ शिंदे ने बीजेपी के साथ गठबंधन करके सरकार बना ली थी। वहीं शिंदे सीएम बने थे, जबकि बीजेपी के पूर्व CM Devendra Fadnavis deputy CM बने थे। महाराष्ट्र में शिवसेना के विधायकों को लेकर विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर के फैसले पर बुधवार यानी 17 जनवरी को बॉम्बे हाई कोर्ट में सुनवाई हुई थी। इस दौरान अदालत ने उद्धव गुट और स्पीकर को नोटिस जारी किया। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में उद्धव ठाकरे की याचिका पर सुनवाई के लिए 22 जनवरी यानी कल की तारीख तय की है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने नार्वेकर और उद्धव ठाकरे समूह को 16 विधायकों को नोटिस जारी किया है। पीठ ने मामले की सुनवाई के लिए 8 फरवरी की तारीख निर्धारित की है। वहीं उद्धव ठाकरे गुट की ओर से सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि सुनवाई शुक्रवार के बजाय अगले सप्ताह सोमवार को की जाए। इसको लेकर चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि हम इस पर सोमवार को सुनवाई करेंगे। वहीं एकनाथ शिंदे की शिवसेना के प्रमुख सचेतक भरत गोगावले ने विपक्षी गुट को चौदह विधायकों के खिलाफ दायर याचिकाओं में कहा कि वह संबंधित अयोग्यता याचिकाकर्ताओं को खारिज करने के लिए नार्वेकर को 10 जनवरी के आदेश की वैधता को औचित्य और यथार्थ को चुनौती दे रहे हैं। वहीं उद्धव ठाकरे के गुट के वकील रोहित शर्मा के माध्यम से शिंदे के नेतृत्व वाले शिवसेना के गुट को असली शिवसेना घोषित करने के लिए 10 जनवरी के फैसले को चुनौती दी है।